गुद मॉरिंग किट्स वैलकम तो एस्पेस ओन्लाइन क्लास फिफ्ट किट्स हमारे ये शिक्स कैप्राल रेनिंग में था ठीक है अडर्स्टारिंग फ्रेक्शन्स और प्रिविएसली वीडियो में हमने ये वाली कुश्चन्स भी इसके समझ भी लिये थे और आपने इनको करके बेज भी दिया था मुझे आज हम लोग कुश्चन्स नमबर 9, 10, 11, 12 करने वाले हैं अब मैं जो बोलूँगा वो बिल्कुल ध्यान से सुनना आप ताकि आपको यहीं समझ जाएगा मुझे लिखने की जोट में ने पड़ेगी इसमें क्या है कुश्चन्स नमबर 9 कर रहा है रॉइट दा गीवन डेसिमल नमबर इन वर्ड्स इनको मुझे वर्ड फॉर्म में लिखना है और कुश्चन्स नमबर 10 क्या कहता है कि रॉइट इन नमबर से तो यहां नमबर है और यहां वर्ड है यहां पर वर्ड देख करके नमबर में पूछा गया है और यहां नमबर देख करके इसको वर्ड में लिखने के लिए बोला गया है तो कैसे लिखेंगे देखो ऐसी बात नमर वन है 42 फिर 0.356 यह इसका आंसर हो गया ठीक है वर्ड में लिखने का 7.02 थर्ड वाला 0.409 यह वाला क्या होगा 309.001 15.205 ठीक है इनको वर्ड फॉर्म में लिखना आप 0.002 1.073 415.38 ठीक है यह इनके मैंने आपको वर्ड फॉर्म में लिखने का बता दिया आप कोशिन आता है कि वर्ड में दे रखा आपको नमबर में लिखना है इसको 5.72 बतलब 5.72 60 60.309 तो उसके बाद में 309 लिखना आप 0.08 तो 0.08 इसको अपमें नमबर के फॉर्म में लिखने आपको यहां कहीं दिक्कत ने आएगे लिखने में आपको 905 तो 905.007 7.25 7.25 इसका आणसर आजाएगा कुछिन बाद 11 कहता है Convert the given fraction into decimal number तो उसको decimal में चेंज करना है आपको तो क्या होगा जैसे कि लिखा हो 5.10 तो यहां पे 1 0 है तो आप कैसे लिखोगे इसको 0.5 कैसे लिखोगे 0.5 यहां पे नीचे 1 0 है तो उसका कैसे लिखा होगे एक number छोड़ने के बाद में decimal place कर देना तो उसका answer कि आएगा 2.8 यहां पे नीचे 3 0 है तो उपर से 3 count करो राइट हैंड साइड से 1, 2, 3 और 3 के बाद में decimal place कर देना तो उसका answer कि आएगा 1.037 वैसे दी वाला 59 अपर हैंडर लिखा है नीचे 2 0 है तो उपर 2 count करो उसके बाद में decimal place करते हो तो उसका answer कि आएगा 0.59 यह कि आएगा 0.8 यह 1 अपर 4 लिखा हुआ है इसको मुझे अगर change करना होगा इस answer कि आएगा आप इसको 1 को divide करा दो 4 से तो answer आएगा 0.25 इसको जब आप divide करा होगे तो answer आएगा 0.25 आपको divide कराना आना चीए अगर मैं आपको यहाँ पे एक छोटा सा तरीका बता रहता हूँ करके इसमें जैसी यह 1 अपर 4 लिखा हुआ है तो अब 1 तो जाता नहीं है 4 से तो मैं क्या करूँगा एक decimal place कर दूँगा और यहाँ पे 0 लगा दूँगा तीक है अब यह 10 लिखा हुआ है यह 4 है तो 4 2 जा 8 होता है माइनस करेंगे नीचे बचेगा 2 2 बचेगा क्योंकि decimal लगा है तो 1 0 और लगा दूँगा मैं और 4 5 जा 20 हो गए 0 तो इसकान से क्या आएगा 0.25 सेम एस इसको भी डिवाइड करो और इनको भी डिवाइड करके solve करना ठीक है यह 3 को डिवाइड करके solve करना यहाँ doubt आएगा आप मुझसे एक बाद डिवाइड करना नहीं आए फिल मुझसे पूछ लेना इसको कैसे लिखेंगे दो नीची कितने 0 है 3 0 है ना तो 2 count करो उसके बाद 1 0 और प्रेस करते ना तो कान से क्या आएगा 0 1 5 होगे 3 डिवाइड अब decimal प्रेस करते ठीक है सेम एज यहाँ पर भी करेंगे 0 2 1 फिर एक decimal प्रेस करते हो यहाँ पर क्याएगा 1.25 और यहाँ पर क्याएगा 0.235 ठीक है इस तरह से हम लोग इसको सबको decimal में convert कर दिया अब यहाँ पर fraction में देकर decimal में बोला क्याता अब यहाँ पर decimal में बोला रहा है उसको fraction में change करना है तो देखो ऐसा होता है पॉइंट के बाद में कितने digit आ रहे है यह देखने होता है आपर ठीक है यह आएगा 29 अपन में 10 क्यूकि पॉइंट के बाद एक digit ऐसले 10 आ गया अब 2 digit आगे तो क्या होगा 37 अपन में 100 ऐसी 3 digit आगे तो क्या होगा 5309 अपन में 1000 पॉइंट के बाद 2 नंबर आते हो आट तो हंड़ेट लगाओ और अगर थीन आते लगा है दो अर्चम्jacि आपके इतने हें दो आ रहे तो यह जाएगा 17 75 है अपन में हंड का यह जाए जाए 285 37 producing हम यह क्यों जाएगा 182 281 अपन में हंटेड इस तरह से आप यह सारे कोशन्स की डेसिमल वाले करके मुझे शाम तक भेज़ना थैंक्यू बच्चो